कि यह पहला इलेस्टेशन देखते हैं हम लोग इसे इस फंक्षन की लिमिट हमें कल्कुलेट करनी है यह फंक्षन किस चीज को अप्रोच कर रहा है किस चीज को अप्रोच कर रहा है इस सबसे पहले स्टेशन को किसी दो फंक्षन के बीच में बांधना पड़ेगा किसी दो function से बीच में इसे कैसा sandwich करना पड़ेगा तो यहां तुम्हें देखो सबसे पहले जो सादा मैं लिबरा इस्तमाल कर रहा हूँ वह यह यह 7 sin x तुम्हें दे रखा है इस्तमाल हुआ उस function का मैं हमेशा यह कह सकता हूँ 7 sin x minus 7 से 7 के बीच होगा कुछ ना कुछ ठीक है अच्छा अब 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 दोनों तरफ मैं एक्स का एडिचन करूँ as x tends to infinity तो inequality में कोई फर्क नहीं पड़ेगा ठीक है यह चीज है तुम अभी यहां पर देख पा रहे होगे कि यहां पर इस तरफ मैं कैसा दो तरफ फंक्षन्स क्रियेट कर रहा हूँ इनक्वारिटी के भी चमी पर प्लस 13 से जैसे तुम इसको इसको डिवाइड करोगे तो अब्रेशन नेगीडिव कॉंटिटी से अगर तुम डिवाइड करोगे तो साइंच हो जाएगा इक्वालिटी का चिखे किया माइनस 2 x will tend to minus infinity प्लस 30 नगर तुम करोगे तो एक negative quantity यह बात ध्यान में रखना इसलिए इक्वालिटी का sign change होगा चिखे किया उसके बाद sign change होने के बाद सिच्वेशन देखो तुम्हारे पास बीच में वो जो required function है वो sandwich हो चुका है आप तुम्हारे पास दो functions के बीच में चिखे कि यह ऐसे अब देखो तरा यह हमेशा इस function से बढ़ा रहेगा और यह जो function है यह इस से बढ़ा रहेगा हमेशा यह inequality का order रहेगा इसमें हमेशा यह वाला inequality का order हम लोग कैसा neighborhood में चेक करते हैं और नेबर हुड के लिए एकस इका neighborhood पर ही sandwich theorem हमें अप्लाई करना है x equal to a से हमें कोई लिना देना नहीं कोई वास्ता नहीं है इसका मतलब f of a need not necessarily be greater than equal to g of a need not necessarily be greater than equal to h of a यह बात अपने को ध्यान में रखने है चेके आच्छा अब अगर इन दोनों functions की अगर तुम limit देखो limit x tends to infinity चेके x minus 7 by minus 2 x plus 13 यह बहुती साधानन सा limit आई है limit x tends to infinity x plus 7 यह दोनों values अगर तुम देखो calculate करके कि यह चीज कितनी आएगी करके तो यहां पर हम काफी common सा algebraic उसमें algebra of limits का एक common सा result इस्तमाल करेंगे कि यहां पर देखो इस चीज को 0 लिख सकते हूं ठीक है इस चीज को evaluate करने के पहले तुम कैसा करोगे सबसे पहले limit को उपर और नीचे ऐसा काम ठीक है limit x minus 7 यह ऐसा काम करोगे यह ऐसा ठीक है लिमिट एक्सटेंट सो इंफिनिटी माइनस टू एक्स प्लस थर्टीन यह काम मैं कर सकता हूं अब उसके बाद उपर नीचे अगर मैंने एक्स से डिवाइड कर दिया तो यह चीज कुछ ऐसी रिखने लगी कि लिमिट एक्स तंस एक्संजी आहको इनदाएगा यहां प्रोगेट होगा मैने क्यां एक्सक्यट जिवाइड ऑल माइनस तू नग्स तो लिमित एक्सेंट तो इंफिनिटी गोगा माइनस टू प्लस लिमित एक्सेंट एंफिनिटी त्रीन बाइ एक्स यह वाला स्टेप्स मैं इसलिए लिककर दिखा रहा हूं क्योंकि हम लोग अक्सार पार्शल लिमिट्स लेने की गलती करते हैं कभी में पार्शल लिमिट्स नहीं लगानी है इसलिए यह पूरे स्टेप वाइज मैं सारी चीज़ें करकर दिखा रहा हूं आगे से कैसा मैं डिरेक्ट्ली इन चीज़ों को लिग दिया करूंगा तो यह चीज़ागी तुम्हारे पास 1-0-2-0 इस चीज़ की लिमिट आ रही 102 बाइच सेवन में अट Но अब जैसे जैसे ग्सिंफिन को अप्रोच्च कर रहा है यह वाली चीज़ के ुस्ति जरो Liebe वहल्य भी रिमिटी डिरेक्ट लीका मैं-स आयगे घरगी तक एफिक अब तो यह निन वीच इसकी लिमिट अप्रोच कर रही है इसके लिमिट आ रही है तो जो तुमारे पास ये वाला फंक्षन मन रहा है sandwich sandwich function उसकी limit minus half ही होगी यह sandwich function का एक example था minus half is the answer